नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दर्पण और आप देख रहे हैं IBN24 NEWS। दोस्तों, आप देख सकते हैं कितने सारे जो यहाँ पर बदमाश हैं वो एक घर में घुसते हुए, ये देख सकते हैं तस्वीरों में, जैसा कि आपको दिखाया उत्तम नगर के अंदर एक युवक के ऊपर हमला हो जाता है। 30 से 32 वर्षीय सोनू को रात को, ये आप CCTV फुटेज देख रहे हैं जो कि आपको मैं दिखाने का प्रयास कर रहा हूं, किस तरीके से हमला हो जाता है और बहुत ही बुरे तरीके से उसके ऊपर वार होते हैं। पहले घर की दुकान में घुसकर उसे बाहर निकाला जाता है। आप देख सकते हैं उन युवकों को जो फिलहाल आपको एक फुटेज के अंदर जरूर दिख पा रहे होंगे, आपको प्रयास कर रहे हैं उस फुटेज को हम दिखाने का। ये देख सकते हैं उनके हाथों में किस तरीके से जो ईंटें हैं, पत्थर हैं, और यहां पर आप जो तस्वीरें आपको फिलहाल कैमरे के अंदर शायद साफ ना दिख रही हो, लेकिन काफी हद तक जो है वो हम स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि उनके चेहरे जरूर दिख रहे हैं और यहां पर हमला होता है। फिलहाल आपको तस्वीरें मैं दिखा रहा हूं लगभग 6 से 7 बजे के आसपास, और यहां पर देख सकते हैं बीच-बीच में कई बार वो जो बदमाश हैं ये देख सकते हैं ये आ रहे हैं और ये, ये देख सकते हैं कि कैसे उसे मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है और उसके ऊपर अचानक से उसे देख सकते हैं कितने सारे लगातार कुछ युवक, ये देख रहे हैं आप कैसे उस पर, ये देखिए उसके ऊपर कैसे एक ही युवक के ऊपर कितने सारे लोग जो हैं वो लगातार उसके ऊपर वार करते हैं और उस पे मारना पीटना शुरू कर देते हैं। और उसके बाद आप देख सकते हैं उसे पहले दुकान से बाहर लाया गया और देख पा रहे हैं तस्वीरों में शायद आपको कुछ अलग रंग में ये जरूर तस्वीरें दिख रही हैं, लेकिन बीच-बीच में क्योंकि रात के समय धुंध भी थी और यह यहाँ देख सकते हैं उसे बचाने का प्रयास उसके जो परिजन है वो करने का कोशिश करते हैं, लेकिन यहाँ पर उसे किस तरीके से ये देख लीजिए मार पीट कर वहां पर लहू लुहान जो है उसे कर दिया जाता है। ये देख सकते हैं उनकी जो माँ है वो भी प्रयास कर रही है बचाने का अपने बेटे को, लेकिन क्या हाल जो है उसका फिलहाल मार पीट कर कर दिया, ये आप तस्वीरों में देख पा रहे हैं। और मैंने आपको जैसा कि पहले भी तस्वीरें दिखाई है, CCTV फुटेज है, ये आप फिलहाल देख पा रहे हैं कि जो, अ, समय भी किस तरीके से छह बज के बावन मिनट जो है वो शाम के हुए थे और उस समय ये देख पा रहे हैं कितनी ज़्यादा जो माँ है वो चिल्लाती हुई रोते हुई आपको ज़रूर दिख रही हैं कि जब उसके ऊपर ये देख सकते हैं बेहोश हो गई। ये देख पा रहे हैं जो घर में जो छोटा बेटा है वो आता है, संभालता है अपनी माँ को, लेकिन किस तरीके से उसके ऊपर हमला कर दिया, उसे जान से मार दिया। वो देख रहे हैं बहुत सारे लोग जो हैं यहाँ पर पहुंचे और यहाँ पर फिलहाल देख लीजिए किस तरीके से ये हमला कर दिया। और माँ का हाल आप तस्वीरों में जरूर देख पा रहे हैं, लेकिन फिलहाल ये भी बता रहे हैं कि जानकारी इसकी पुलिस को लगभग 2 महीना पहले दी गई थी कि उसे धमकी भरे जो है वो कॉल आते हैं, धमकियां आ रही हैं और उसके बाद पूरा मोहल्ला देख लीजिए कैसे इकट्ठा हो गया। इस समय फिलहाल तस्वीरें ये आपको उत्तम नगर की जरूर दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। लगभग 7 बजे के आसपास का ये पूरा मामला जिसमें एक दुकान में घुसकर एक युवक को किस तरीके से जान से मार दिया जाता है। बता दें इस समय इलाके के जो पार्षद है भूपेंद्र नोतना, वो भी इस समय जरूर तस्वीरों में मौके पर पहुंचे। क्या कुछ कहना चाहेंगे जिस तरीके से ये हमला हुआ? बता रहे हैं पुलिस को पहले 2 महीने पहले जानकारी दी गई थी, धमकी भरे जो है कॉल्स आ रहे थे या उन्हें धमकियां मिल रही थी, लेकिन उसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है और अचानक से अब युवक को मार दिया जान से।
ये सोनू लड़का था यहाँ पे उत्तम नगर के अंदर और ये मैं खुद गया था इसके साथ में। पिछली बार भी यहाँ पे कई बदमाश आए थे और सीसी CCTV कैमरे में पहले भी ये रिकॉर्ड हुआ था और उस टाइम पुलिस को खबर दी गई थी कि इसको जान से मारने की कोशिश की जा रही है। तो उस समय भी ये पता नहीं लग पाया कि ये लड़के कौन थे। तो आज बड़ा दुखद जो घटना है, मेरे को अभी सवेरे पता लगा कि इतना बड़ा हादसा हो गया है वार्ड के अंदर।
CCTV फुटेज भी देखा आपने, काफ़ी बेरहमी से मारा है।
CCTV बहुत बहुत बेरहमी से मारा और लड़को लड़के को चाकुओं से गोपा चाकू लड़के के गोपे गए हैं और मतलब मेरे से देखा नहीं जा रहा।
हम्म।
मतलब मैं क्या कहूँ, बस सब परिवार के साथ ही खड़े हो सकते हैं और जो भी मदद पड़ेगी मैं परिवार के साथ खड़ा हूँ, अपने वार्ड के साथ खड़ा हूँ इस टाइम।
प्रशासन को पहले ही कार्रवाई कर लेनी चाहिए थी अगर पहले एफआईआर दर्ज करवाई उनके तो मामले में।
देखो जी, अगर पहले कार्रवाई हो जाती तो आज शायद सोनू हमारे बीच में होता। सोनू आज हमारे को छोड़ के चला गया है, तो इसके बारे में बस इस टाइम निंदा के सिवा और क्या किया जा सकता है।
माँ की हालत बहुत ख़राब है, बहन की, उनकी पत्नी है, दो छोटे मासूम बच्चे हैं।
भाई साहब देखो, ये परिवार है, जिसको जिस जैसा दर्द है उसको तो वैसा दर्द होगा ही, लेकिन वो एक अच्छा भाई, एक अच्छा बच्चा था, एक अच्छा पति था। वो मतलब आप सोच नहीं सकते कि हमारे दिल पे क्या बीत रही है इस टाइम।
बिल्कुल बिल्कुल। और अभी फ़िलहाल आप देख सकते हैं सभी जो परिवार के जो परिजन हैं वो इस समय यहाँ मौजूद हैं और जो शव है वो फ़िलहाल कल्पना चावला के मर्चरी हाउस के अंदर रखा गया है, जहाँ पर फ़िलहाल अभी कुछ ही जो देर के बाद परिवार जो है वहाँ पर पहुँच जाएगा और आगे पोस्टमार्टम जो है वो ज़रूर किया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल इतना है कि जैसा कि फुटेज मैंने आपको दिखाने का प्रयास किया, उस फुटेज में आपने देखा कि किस तरीके से कुछ तस्वीरें ज़रूर सामने और फ़िलहाल जो है वो तस्वीरें कोई ज़्यादा साफ़ तो नहीं थी, लेकिन इतना था कि फ़िलहाल सारी घटना ज़रूर उसमें देखी जा सकती है कि किस तरीके से वो घटना हुई, कितने लोग थे। अभी इस मामले में पुलिस आगामी जो कार्रवाई है अब उसे फ़िलहाल अंजाम देने के लिए ज़रूर लग गई है, लेकिन शायद पहले अगर कोई कार्रवाई, अगर जिस तरीके से परिवार का कहना है कि उन्होंने इसमें दरख्वास्त दे रखी थी, अगर वो समय रहते हो जाती तो शायद सोनू जो है वो ज़रूर अपने परिवार के बीच होता। लेकिन फ़िलहाल गरीब परिवार है, कमा कमाने का साधन भी जो है वो सोनू ही था परिवार के लिए, क्योंकि वो अकेला बड़ा लड़का था परिवार में कमाने वाला, और उनकी जो दो मासूम बच्चों का पिता उनसे दूर हो गया, एक पत्नी का पति दूर हो गया, बहन का भाई, माँ बाप का बेटा, और बड़ी बेरहमी से उसे मारा गया है, जिसकी तस्वीरें मैंने आपको दिखाने का प्रयास किया। आप सभी से निवेदन, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। उम्मीद करते हैं परिवार को न्याय ज़रूर मिलेगा। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।